आप अपने पीरियड को देखकर कैसे पीरियड्स आते हैं आपको उससे समझ सकती हैं कि क्या आपको कौन सी प्रॉब्लम है जिसकी वजह से आप माँ नहीं बन पा रही। जी हाँ, आप अपनी जांच खुद कर सकती हैं। सिर्फ ये एक लक्षण आपको बता देगा कि आपको क्या प्रॉब्लम है। हेलो एवरीवन, मैं हूँ प्रेरणा, आप देख रहे हैं YouTube SAHELI चैनल। आपका बहुत बहुत स्वागत है चैनल में। उम्मीद करती हूँ कि नीचे जो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है उसको आपने ऑन कर दिया होगा, जो एक बेल का आइकन बना है उसे भी टच कर दिया होगा, जिससे कि आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे। आइए समझते हैं कि वो पीरियड का कौन सा लक्षण है। पीरियड्स डेज में एक दिन में तीन से चार पैड का इस्तेमाल अगर आप करती हैं तो ये बिल्कुल ठीक है, लेकिन जिन महिलाओं को तीन चार से भी कहीं ज़्यादा सात आठ पैड यूज़ करने पड़ते हैं और बहुत हैवी फ्लो रहता है, पीरियड डेज भी ज़्यादा होते हैं, हफ्ते से ऊपर भी चला जाता है, एक एक हफ्ते तक उनको पीरियड्स रहते हैं, ये एक लक्षण है जो कि आपको बताता है कि आपको गर्भ क्यों नहीं ठहर रहा, इसके पीछे छुपे कौन से कारण है, किन वजह से आपको ऐसा पीरियड आ रहा है, और ये ठीक कर सकती हैं आप खुद से बहुत आसानी से। आइए आगे बढ़ते हैं, कारणों को समझते हैं। सबसे पहला कारण है थायराइड। हाइपोथायराइड के पेशेंट जो होते हैं उनको बहुत हैवी पीरियड आते हैं और काफ़ी पेनफुल होता है पीरियड। बिल्कुल ऐसा एस्ट्रोजन डोमिनेंस में भी होता है। ऐसे कंडीशन में महिला का वजन, ओबेसिटी यानी कि जो एब्डोमेन पे बहुत सारी चर्बी, पेट पे बहुत सारी फैट होता है, मोटापा होता है, उनको भी काफ़ी हैवी पीरियड आते हैं क्योंकि एस्ट्रोजन का लेवल बढ़ा रहता है, उसकी वजह से काफ़ी पेनफुल और काफ़ी हैवी फ्लो रहता है। बढ़े हुए एस्ट्रोजन में सबसे पहले अगर आपका वजन ज़्यादा है तो आपको वजन कम करना है, और ओबेसिटी लिंक्ड एस्ट्रोजन डोमिनेंस आज के समय में सिक्सटी परसेंट लोगों को है। और भी रीज़न होते हैं, जेनेटिक रीज़न भी होता है, लेकिन आप अपने तरीके सुधार कर उसको ठीक कर सकते हैं काफ़ी हद तक। तो अपना वज़न कम करें, आंवले का प्रयोग करें। एस्ट्रोजन डोमिनेंस पे मेरे डेडिकेटेड वीडियोस हैं, डिटेल में एक्सप्लेन किया है, उन्हें देखना आपके लिए सबसे ज़रूरी है। अगर आपको थायराइड है तो आप धनिया वाटर लें, मेटाबॉलिज्म को ठीक करने के लिए अपने खान पान में प्रोटीन बढ़ाएं, एक्सरसाइज करें, चिकनाई अपने खाने में कम रखें, घी तेल कम करें, गुड क्वालिटी फैट लें, सीमित मात्रा में फैट लें, वजन नियमित रखें, तनाव से बचें, क्योंकि अगर आप थायराइड की कंडीशन में तनाव लेंगे तो गर्भधारण तो बहुत ही कठिन हो जाएगा और मिसकैरेज का रिस्क भी बढ़ जाएगा। इसके अलावा फाइब्रॉइड की कंडीशन में भी हैवी और पेनफुल पीरियड्स होते हैं, तो आपको अभी तक कुछ नहीं पता, इसलिए अगर आपको बहुत हैवी पीरियड आते हैं तो एक बार अपने डॉक्टर से मिलें, जांचें करवाएं, ताकि आपके हैवी पीरियड के पीछे का क्या रीज़न है आपको समझ में आए। जब समझ में आ जाता है रीज़न, तब आप प्राकृतिक तरीकों से उसे ठीक कर सकते हैं। तो अगर फाइब्रॉइड है तो आंवला मोरिंगा फॉर्मूला सबसे हिट है। आप मेरे फाइब्रॉइड की टिप्स को समझें, किस तरह से हल्दी का प्रयोग करना है, किस तरह से सब्जियों और अनाजों का प्रयोग करना है, जिससे फाइब्रॉइड श्रिंक हो जाएगा, वो बढ़ेगा ही नहीं। फाइब्रॉइड का उपाय कभी भी नहीं है कि आप उसको ऑपरेट करवा के हटाएं, वो वापस से अपीयर हो सकता है। इसीलिए प्राकृतिक तरीके से फाइब्रॉइड की ग्रोथ को कम करने वाले काम करें। हैवी पीरियड्स में गोंद कतीरा लेना बहुत यूजफुल होता है। तो तीन दिन पीरियड आ जाए, तीन दिन के बाद आप गोंद कतीरा का शरबत यूज़ कर सकते हैं रूह अफ़ज़ा में, नींबू पानी में, बटर मिल्क में, किसी भी चीज़ में गोंद कतीरा मिला के ले सकते हैं। एक गिलास में भीगा हुआ जेली जैसा गोंद कतीरा दो चम्मच ऐड करना चाहिए। गोंद कतीरा ना केवल आपके शरीर को शीतल करेगा, शरीर की बढ़ी हुई गर्मी को दूर करेगा, बल्कि ये बहुत पोषक होता है। शरीर में हैवी पीरियड होने पर बहुत सारा न्यूट्रिशन लॉस हो जाता है, कई सारे विटामिन दूर हो जाते हैं, भूख लगना बंद हो जाता है, खाने की अनिच्छा, बिल्कुल मन नहीं करता खाने का। तो गोंद कतीरा में कई सारे विटामिन होते हैं, कई सारे मिनरल्स होते हैं, कैल्शियम होता है जो आपको मजबूती देगा, ताकत देगा और बहुत जल्दी हमारे जिन व्यूवर्स ने गोंद कतीरा को यूज़ किया है उन सभी ने हमको कमेंट करके बताया कि गोंद कतीरा यूज़ करने से कितने जादुई असर उनको देखने को मिले, कितना आराम मिला है उनको। इसके अलावा सौंफ का शरबत भी आप यूज़ कर सकते हैं। डायबिटिक है तो उसमें मीठा ना डालें, केवल सौंफ का पानी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हैवी पीरियड को टैकल करना आसान है, लेकिन तब जब आपको चीज़ें पता हो, समझ में आ जाए, उसके बाद आप डेफिनेटली उसको करना चालू कर देंगे। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से हैवी पीरियड की सारी कंडीशंस को समझे, रीज़न को समझे, उपायों को समझा और अब उम्मीद है कि आप खुद से खुद को ठीक कर लेगी और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएंगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो नीचे जो थम्स अप है, लाइक का बटन है, उसको ज़रूर टच करें। ये हमारे लिए काफ़ी मोटिवेशन भरा होता है और बेहतरीन काम आप सभी के लिए करने को प्रेरित करता है। आप इसी तरह मुस्कुराते रहें, स्वस्थ रहें, अपना ख्याल रखें। Bye bye.